वेलकम फ्रेंड, फिर से मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं देखिए गप्पी लेके आया हूँ, डम्बो ईयर गप्पी है ये दोस्तों। ये कितने सारे वैरायटी है आप लोग खुद ही देख सकते हैं। तो चलिए आज इसे मैं बिना एक्वेरियम के पालना सिखाऊंगा, बिना ऑक्सीजन के। तो किस तरीके से पालना है, कैसे पालना है, वो सारी चीज़ आज मैं बताऊंगा। मेरे चैनल में आप लोग बहुत सारे वीडियो देख सकते हैं जाके, और मेरे पूरे वीडियो को देखने के लिए, एक एक प्रोसेस को समझने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा दोस्तों। तो चलिए, ये जो पॉन्ड देख रहे हैं ये Fish pond जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया है थर्माकोल बॉक्स से। तो इसे, इसकी वीडियो मेरे चैनल में दिया हुआ है दोस्तों, जाके देख सकते हैं। ये कितना खूबसूरत पॉन्ड में बना है। और इसमें ये देखिए थोड़े नेचुरल प्लांट भी मैंने लगाए हैं। इन प्लांट को लगाने से क्या होगा, आपकी गप्पी सेफ रहेगी, इसकी फ्राई भी सेफ रहेंगे। तो ये सब चीज़ आप कैसे बनाए हैं, मैं कैसे बनाया हूँ, वो सारे चीज़ें आपको मेरे चैनल में मिल जाएगा। उसकी लिंक मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। तो ये पॉन्ड आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब गप्पी गप्पी को रिलीज़ करने के लिए सबसे पहले आपको एक्लेमाइट करना होगा पानी में। इसको पहले पानी में एक्लेमाइट कर लीजिए दोस्तों। देखिए मैं किस तरीके से पानी में एक्लेमाइट करने के लिए इसे छोड़ दिया दोस्तों। जिस तरीके से मैंने छोड़ दिया, इसको 15 से 20 मिनट के लिए आप छोड़ सकते हैं। ये देखिए पानी में कितना खुश है दोस्तों मेरे गप्पी। और ये पॉन्ड आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए मैं इसे 20 मिनट के लिए छोड़ देता हूँ फ़िलहाल। तो एक्लिमेटिंग प्रोसेस मेरा कंप्लीट हो चुका है और अब मैं इसे, इस गप्पी को रिलीज़ करूँगा इतने बड़े पॉट में। देख सकते हैं मेरे गप्पी पूरा हेल्दी है और अभी भी ये खेल रहा है और इसमें कितने सारे कलर हैं देख सकते हैं दोस्तों। तो इसे मैं ब्रीड करवाना सिखाऊंगा आप लोगों को, इसके खाने तैयार, इसको कौन सा खाना देना है, सब चीज़ मैं अपने वीडियो में बताऊंगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ताकि हर दिन आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए सबसे पहले मैं जो मेरा एक्वेरियम बॉल है उससे पानी ले लेता हूं दोस्तों, उसी में मैं डालूँगा गप्पी को, ताकि मैं आपको दिखा सकूं। आप लोगों को ऐसा नहीं करना है, एक्लेमाइट करने के बाद आपको डायरेक्ट डाल देना है पानी में। तो मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ये प्रोसेस कर रहा हूँ दोस्तों। देख सकते हैं मैं किस तरीके से ये प्रोसेस कर रहा हूँ। इस तरीके का प्रोसेस आपको करना है, 15 से 20 मिनट एक्लेमाइट करना है। इसके बाद एक्लेमाइट कंप्लीट हो जाए तो उसको डालना है। ऐसे डायरेक्ट मार्केट से ला के आपको मछली को नहीं डालना है दोस्तों। तो देखिए मैंने डब्बे में डाल लिया, मैं डाल लिया दोस्तों, ताकि आप लोगों को दिखा सकूं इसका कलर कितना खूबसूरत है। और इसका फिन देख सकते हैं दोस्तों, ये डम्बो ईयर गप्पी है दोस्तों। इसे मैंने मार्केट से लिया है, आप लोगों को इसकी ब्रीडिंग में दिखाऊंगा। तो ये देख सकते हैं कितने खूबसूरत कलर है। चलिए एक एक करके मैं इसको रिलीज़ कर देता हूँ। ये कलर देख सकते हैं दोस्तों, कितना प्यारा कलर है दोस्तों।
तो चलिए मैं इसे एक एक करके मैं अपने डे वाई पॉन्ड में इसे रिलीज़ कर देता हूँ। और ये पॉन्ड मैंने हाथों से बनाया है, आप भी अपने हाथ से बना सकते हैं दोस्तों बहुत ही आसानी से। और इसमें ढेर सारा मछली आप पाल सकते हैं, चाहे कोई सा भी मछली हो, चाहे गप्पी हो या फिर आपका मौली हो, कुछ भी पाल सकते हैं बिना ऑक्सीजन के। और अगर ऑक्सीजन वाला मछली पालना चाहते हैं वो भी पाल सकते हैं, पर उसमें ऑक्सीजन देना होगा आपको। तो चलिए दोस्तों, मैंने सारे गप्पी को रिलीज़ कर लिया है। और इसका खूबसूरती देखिए दोस्तों, इसका कलर देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए बॉडी का शेप देखिए। तो चलिए सारे का सारा मैंने मछली इसमें आधा से ज़्यादा डाल दिया है। और इस तरीके से आपको डालना है। देखिए जो छलनी आता है उसमें आपको छान लेना है, तभी जाके आपको Fish pond में मछली को डालना है। देखिए मैंने किस तरीके से डाला है, इसी तरीके से आपको डालना है। जो मैं प्रोसेस पहले दिखाया, डब्बे से हाथ में लेके डाल रहा हूँ, उस तरीके से आपको नहीं डालना है, क्योंकि सारी के सारी मछलियाँ मर सकती है। तो आपको नेट से ही डालना है दोस्तों, जिस तरीके से मैंने डाला उसी तरीके से डालना है। तो ये देखिए मेरा सारा गप्पी हैप्पी है दोस्तों, एक दिन के बाद का रिज़ल्ट है और सारा का सारा पूरा हेल्दी है दोस्तों। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा।